Ahilyabai holkar का नाम भारत के प्रमुख व्यक्तित्व के रूप में लिया जाता है। Ahilyabai एक महान अग्रणी शासक और हिंदू मंदिरों की निर्माता थी, जिन्होंने पूरे भारत में सैकड़ों मंदिर और धर्मशालाओं का निर्माण कराया। अरविंद जावलेकर भी इनकी प्रशंसा में कहते हैं कि इससे निसंदेह पता चलता है कि प्लेटो और भट्टाचार्य द्वारा वर्णित सभी आदर्श गुण जैसे श्री राम, श्री कृष्ण और युधिष्ठिर इनके व्यक्तित्व में मौजूद थे। दुनिया के लंबे इतिहास के गहन जांच के बाद हम एक व्यक्तित्व पाते हैं, देवी Ahilyabai holkar, जो कि बिल्कुल आदर्श शासक का प्रतिनिधित्व करती है। Hello friend, this is Avinash, welcome to learning fact. Video start करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। कुछ ही दिनों पहले Maharashtra के Ahmednagar ज़िले का नाम बदलकर Ahilya nagar कर दिया गया है। Ahmednagar ज़िला Maharashtra के पश्चिम में अवस्थित है। 240 ईसा पूर्व यह कई साम्राज्यों का हिस्सा रह चुका है, जैसे कि प्राचीन काल में इसका संबंध मौर्य सम्राट अशोक से माना जाता था, तो मध्यकाल में यह राष्ट्रकूट वंश व पश्चिमी चालुक्य के अधिकार में था। दिल्ली सल्तनत भी अप्रत्यक्ष शासन सूबेदारों के माध्यम से करती थी। चूँकि दिल्ली सल्तनत का सीधे तौर पर यहाँ पर शासन नहीं था, इस वजह से इस क्षेत्र पर कई राजा महाराजाओं की दृष्टि रहती थी। इसी का फ़ायदा उठाते हुए अलाउद्दीन हसन गंगू ने दिल्ली सल्तनत की सेना को हराकर एक नए साम्राज्य अर्थात बहमनी साम्राज्य की स्थापना की। कुछ वर्षों बाद यही बहमनी साम्राज्य 5 हिस्सों में टूट जाता है, जो है निज़ाम शाही, गोलकुंडा, बीजापुर, बीदर व बरार। 1486 में मलिक अहमद निज़ाम शाह बहमनी साम्राज्य का प्रधानमंत्री बनता है। इस प्रधानमंत्री की हमेशा से ही दृष्टि बहमनी साम्राज्य के तख्त पर रहती थी। अपनी इसी मंशा को आगे बढ़ाते हुए सन 1490 में यह बहमनी साम्राज्य के राजा को हरा देता है व अपनी सत्ता स्थापित करता है। 1494 में सीना नदी के तट पर यह नए नगर की स्थापना करता है। यह नगर उसी जगह पर होता है जहां पर बहमनी साम्राज्य ने दिल्ली सल्तनत को हराया था। इसे यह Ahmednagar नाम देता है। पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा लिखी गई पुस्तक the discovery of India में इस साम्राज्य की जानकारी मिलती है। यदि बात करें Ahilyabai holkar की, तो Ahilyabai holkar का जन्म 31 मई 1725 को Ahmednagar के गांव चोंडी में महाराष्ट्रियन परिवार में हुआ था। इनके पिता मानकोजी शिंदे व माता सुशीला शिंदे थीं। इनके पिता पेशवा के धनकर परिवार के यहाँ पाटिल के रूप में कार्य करते थे। इनके पिता समय से काफ़ी आगे की सोच रखते थे, इसी वजह से इन्होंने Ahilyabai को घर में ही पढ़ना लिखना सिखाया था। Ahilyabai बहुत बड़ी शिव भक्त थीं। एक बार इन्हें मंदिर में पूजा करते हुए पेशवा बाजीराव के सेनापति, जो कि मालवा के शासक थे, मल्हारराव ने देखा। इनके ईश्वर के प्रति आस्था और चरित्र से प्रभावित होकर इन्होंने अपने बेटे Khanderao की शादी Ahilyabai से करवा दी।
सन 1754 में Khanderao भरतपुर के राजा के साथ युद्ध संघर्ष करते हुए मारे जाते हैं। इसके पश्चात इनके ससुर मल्हार राव इन्हें शासन, लेखा, राजनीति, सैन्य आदि कार्यों में प्रशिक्षित करते हैं, जिस वजह से Ahilyabai आगे चलकर एक योग्य शासक बन पाती है। सन 1766 में इनके ससुर की भी मृत्यु हो जाती है। इसके पश्चात इंदौर के पूरे शासन की बागडोर Ahilyabai के कंधों पर आ जाती है। Ahilyabai पेशवा को पत्र लिखकर मालवा पर नियंत्रण स्थापित करने के लिए कहती है, लेकिन कुछ स्थानीय लोग उन्हें ऐसा करने से मना करते हैं। वह Ahilyabai को ही शासन करने के लिए कहते हैं, लेकिन फिर भी पेशवा अपने एक सेनापति को देवी Ahilyabai के दरबार में कार्य करने के लिए पहुंचाते हैं। Ahilyabai का शासन लगभग 30 वर्षों तक चलता है। यह holkar साम्राज्य का स्वर्णिम युग था। इस दौरान बेहतर व्यवस्था व संगठित सरकार थी। प्रजा भी इनके द्वारा किए गए कार्यों से खुश रहती थी व इनका बहुत सम्मान करती थी। इनके शासनकाल में इन्होंने कई हिंदू मंदिरों का जीर्णोद्धार करवाया, जैसे सोमनाथ मंदिर, Kashi Vishwanath मंदिर व ओमकारेश्वर मंदिर इत्यादि। 13 अगस्त 1795 को इनकी मृत्यु हो जाती है। इसके पश्चात तुकोराव holkar मालवा के शासक बनते हैं। भारत सरकार 25 अगस्त 1996 को उनके सम्मान में एक डाक टिकट जारी करती है। इनके सम्मान में इंदौर के हवाई अड्डे का नाम देवी Ahilyabai holkar हवाई अड्डा रखा गया है व इंदौर विश्वविद्यालय का नाम बदलकर देवी Ahilyabai विश्वविद्यालय कर दिया गया है। Ahilyabai के नेतृत्व में ही इंदौर का छोटे से गांव से एक बड़े शहर में परिवर्तन यह दर्शाता है कि वह एक योग्य शासक होने के साथ साथ एक अच्छी राजनीतिक व कुशल युद्धनीति अपनाने वाली शासिका थी। इनके द्वारा किए गए कार्य आज भी हमारे बीच विरासत के रूप में संरक्षित हैं। यदि वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, साथ ही कमेंट सेक्शन में अपने सुझाव दें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।